नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका सिंक्रोनस जनरेटर के वीडियो लेक्चर सीरीज के एक और वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो का हमारा टाइटल है pitch factor. क्या होता है pitch factor, वो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं अपने इस वीडियो। तो अब हम देखते हैं pitch factor. तो इस डायग्राम को पहले मैं बनाता हूं और उसके ऊपर से हम सीखते हैं कि भाई क्या होता है pitch factor. ये हो गया हमारा रोटर का सेक्शन, ये है पोल के अंडर के जितने भी स्लॉट्स इस स्टेटर के अंदर आते हैं, रोटर पोल, स्टेटर स्लॉट्स। इस स्टेटर स्लॉट में पहले स्लॉट में जो वाइंडिंग किया गया है वो फिर उसका दूसरा सिरा यहाँ पर आ रहा है। तो ये हो गया हमारे एक फेस का वाइंडिंग। ये डायग्राम पे से हम समझेंगे कि pitch factor क्या होता है। यहाँ पर जो ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहे हैं मैं उसके बारे में लिखता हूँ। ये हो गया हमारा वी ए बी, यहाँ पर जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसको मैंने बोल दिया वी ए बी, और यहाँ पर जो ईएमएफ इंड्यूस्ड है उसको मैं बोलता हूँ वी सी डी। तो हमारे पास ये एक पूरा कॉइल है, इस पूरे कॉइल के दो टर्मिनल के बीच दो ईएमएफ हमको मिल रहे हैं, वी ए बी और वी सी डी, और इन दोनों को ऐड करके हमको हमारा रिजल्टेंट ईएमएफ मिलेगा। उस रिजल्टेंट ईएमएफ का नाम मैं देता हूं वी ए डी। अब दोस्तों देखिए कि जब नॉर्मल ये है हमारा फुल पिच वाइंडिंग, इसको बोलते हैं पोल पिच, ठीक है। ये एक सौ अस्सी डिग्री इलेक्ट्रिकल होती है। तो ये हो गई हमारी पोल पिच, पहला स्लॉट, और ये सेवेंथ स्लॉट। तो ये हमारा फुल पिच वाइंडिंग है। अब ये जो फुल पिच वाइंडिंग है उसके अंदर हमको जो ईएमएफ मिलता है वो कुछ इस तरीके से मिलता है। हाँ, ये जो वी ए डी मुझे लिखना है तो वी ए डी मैं कैसे लिख पाऊंगा? मैं यहाँ से अंदर जाना चालू करूँ तो इस डायरेक्शन में पहले प्लस आया, फिर माइनस आया, फिर यहाँ पर गया और यहाँ से मैं यहाँ पर आया। तो जब मैं यहाँ पर आ रहा हूँ तो यहाँ पर भी पहले प्लस आया और माइनस आया। तो जब मुझे ए से लेकर डी तक का ईएमएफ लिखना है तो ये भी पॉजिटिव होगा और ये भी पॉजिटिव होगा। तो मैं लिखूंगा V A B plus V C D.
जब इन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है तो मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ कि V A B is equal to V A D, माफ कीजिएगा, is equal to two V A B. तो ये हो गया इनका एरिथमेटिक समेशन। अगर इसी चीज़ को मैं दूसरी तरीके से आपको बताना चाहूँ कि भाई ये जो वी ए बी वेक्टर है उसके लिए मैं क्या लिख सकता हूं, तो उसके लिए लिखा जाएगा V A B angle zero. क्यों? ये जो ए बी हमारे ई एम एफ इंड्यूस्ड हो रहे हैं वो इस डायरेक्शन में हो रहे हैं और सी डी का जो ई एम एफ इंड्यूस्ड हो रहा है वो उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। So V A B minus V C D angle one eighty degree. क्यों? वो उससे one eighty degree out of phase में है। तो अगर जब इसका मैं समेशन करूंगा तब इस एंगल को अगर वन एटी से मैं जीरो एंगल में कन्वर्ट करूं तो यहाँ पर माइनस से प्लस हो जाएगा और फिर भी हमारा आंसर आएगा two V A B angle zero. लेकिन ये कब होता है दोस्तों? ये तब होता है जब ये जो दूसरा वेवफॉर्म है वो exact one eighty degree out of phase हो। मगर ये जो pitch factor है उस pitch factor के अंदर जिस चीज़ को हम समझने की बात कर रहे हैं, तो जो alternator है उस alternator के अंदर जब हम वाइंडिंग को शॉर्ट पिच बनाते हैं तो उस वाइंडिंग को शॉर्ट पिच बनाने की वजह से ये जो कंडक्टर हमने देखा है यहाँ पर लगा हुआ है उसको शॉर्ट पिच कर देते हैं, तो वो कुछ बन जाता है ऐसा। तो यहां पर ये जो डिफरेंस आ गया उसको बोलते हैं अल्फा। ये जो डिफरेंस है उसको बोलते हैं अल्फा। अब दोस्तों ये जो अल्फा है उस अल्फा को बोला जाता है शॉर्ट पिचिंग एंगल। ये अल्फा हो गया हमारा शॉर्ट पिचिंग एंगल। अब हम अच्छे से समझते हैं कि भाई जब हम वाइंडिंग को शॉर्ट पिच बनाते हैं तब शॉर्ट पिच होने की वजह से क्या फर्क आता है हमारे रिजल्टेंट वोल्टेज के वेवफॉर्म के अंदर। उसका फर्क ये होता है दोस्तों कि हमारा जो आउटपुट वोल्टेज का वेवफॉर्म होता है या तो फिर हमारा रिजल्टेंट आउटपुट वोल्टेज होता है वो कम हो जाता है। तो अब हम समझते हैं इस pitch factor का इक्वेशन क्या होता है। इस pitch factor का इक्वेशन इक्वेशन है phasor sum of coil side E M Fs divided by arithmetic sum of coil side E M Fs. मतलब कि कॉइल साइड ई एम एफ का हमको फेजर सम लेना है और एरिथमेटिक सम लेना है, इन दोनों का रेशियो हम लेंगे तो हमको मिलेगा pitch factor.
लेकिन दोस्तों अब जब ये शॉर्ट पिचिंग किया गया है वाइंडिंग, तो शॉर्ट पिचिंग किए जाने की वजह से हमको यहाँ पर जो ये एक सौ अस्सी डिग्री मिलता था वो एक सौ अस्सी डिग्री से कुछ कम मिलेगा। तो यहाँ का हमारा वेवफॉर्म कैसा मिलेगा वो देखते हैं अब हम। वो जो वेक्टर डायग्राम है वो वेक्टर डायग्राम कैसा होगा वो देखते हैं अब। अब देखिए होता ऐसा है, जब कोई शॉर्ट पिचिंग नहीं था तो ये वी ए बी और वी सी डी और उसका रिजल्टेंट हमको वी ए डी डायरेक्टली ऐसे मिल जाता था। लेकिन जब हमने शॉर्ट पिचिंग किया है तब क्या होगा, ये हो गया हमारा वी ए बी का फेजर और हमने शॉर्ट पिचिंग किया अल्फा डिग्री से, यहाँ पर हमने देखा था, देखिए इस अल्फा डिग्री से हमने शॉर्ट पिचिंग किया है, तो ये अल्फा से जो हमारा शॉर्ट पिचिंग हुआ है उसकी वजह से जो हमारा आउटपुट वेवफॉर्म होता है, आउटपुट जो वेक्टर, सॉरी माफ कीजिएगा, जो सी डी वेक्टर है वो सी डी वेक्टर है वो अल्फा डिग्री पे हमको मिलता है। तो ये जो अल्फा डिग्री पे मिला तो उसकी वजह से हमको जो हमारा जो रिजल्टेंट वेवफॉर्म मिलेगा वी ए डी वो कुछ इस तरीके से मिलेगा। तो अब जब हमको हमारा रिजल्टेंट वेवफॉर्म फाइंड करना है तो वो हम कैसे कर पाएंगे इस वेक्टर डायग्राम के ऊपर से, वो हमको मिलेगा कुछ ऐसे। देखिए यहाँ पर इस लाइन के एग्जैक्ट हाफ से एक परपेंडिकुलर लाइन हम बनाएंगे तो वो हमको मिलेगी यहाँ पर, ये मिल गई हमको परपेंडिकुलर लाइन। ये हमारा ए बी और सी दोनों एक ही पॉइंट है, ये डी हो गया तो इसको बोल देते हैं हम ई। तो मैं यहाँ पर ये एक ट्रायंगल बनाता हूं, यह है हमारा ट्रायंगल ए बी और ये हो गया हमारा पॉइंट ई। यहाँ पर देखिए ये जो लेंथ है हमारी वो हो जाएगी V A D by two और ये जो बाकी की लेंथ है वो हो जाएगी हमारी V A D by two. तो ये से ए से लेके ई तक, मतलब कि ये जो हमारी लाइन है वो हो जाएगी V A D by two और ये जो वी ए बी है वो हो जाएगा हमारा वी ए बी, ये हो गया हमारा अल्फा बाय टू। तो सिंपल है दोस्तों, Cos alpha by two. Cos theta क्या होता है? कोस थीटा के इक्वेशन के ऊपर से cos theta is equal to A E divided by A B. So यहाँ पर हमको मिलेगा cos alpha by two A E divided by A B. अब हमको क्या चाहिए? हमको फाइंड करना है ए ई। सो ए ई हमारा हो गया A B into cos alpha by two. अब ए बी माने क्या है? ए बी है हमारा ये V A B voltage. A E माने क्या? ए ई है हमारा V A D by two. So इसको हम रिप्लेस करते हैं V A D by two is equal to V A B into cos alpha by two. तो हमको ये जो हाफ पोर्शन है वो हाफ पोर्शन मिल गया। तो हमारा जो रिजल्टेंट मिलेगा, रिजल्टेंट वी ए डी क्या होगा? Two into V A D by two. ये है हमारा V A D by two. So माफ कीजिएगा, V A D by two. So ये V A D by two है, ये हो गया हमारा V A D by two. So two into V A B cos alpha by two, ये हो गया हमारा वी ए डी, ये जो हमारा रिजल्टेंट है वो। So V A D is equal to two V A B into cos alpha by two. और हमने आगे देखा था यहाँ पर, यहाँ पर जब एरिथमेटिक सम हमने किया था तो वी ए डी क्या मिला था? Two V A B. तो अब हम इस इक्वेशन के अंदर इसकी वैल्यू प्लेस करें तो फेजर सम हमको क्या मिला? Two V A B cos alpha by two. तो फेजर सम हो गया हमारा two V A B cos alpha by two divided by arithmetic sum क्या हो गया? Two V A B. तो यहाँ पर two V A B two V A B अगर हम कैंसिल कर दे तो हमको मिल जाएगा pitch factor is equal to cos alpha by two. तो ये हो गया हमारा इक्वेशन किसके लिए? Pitch factor के लिए। Pitch factor को लिखा जाता है के पी से, K P pitch factor is equal to cos alpha by two. मगर दोस्तों ये जो कॉस अल्फा बाय टू है ये एक जनरलाइज फॉर्म है फंडामेंटल के लिए। अगर हमको इसको हर एक हार्मोनिक्स के लिए लिखना हो तो अल्फा से हमको हार्मोनिक्स को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जिस भी ऑर्डर के हार्मोनिक्स के लिए हमको ये pitch factor फाइंड करना है तो उस ऑर्डर के हार्मोनिक्स के साथ हमको इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो मैं इसको मॉडिफाई करके यहाँ पर लिखता हूँ के पी एच, एच हो गया हमारा हार्मोनिक का ऑर्डर, तो वो हो जाएगा cos H alpha by two. ये हो गया हमारा pitch factor का इक्वेशन। ये जो pitch factor है उस pitch factor को coil span factor या कॉइल pitch factor से भी जाना जाता है। तो धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इसको लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।